की बात कर लेते हैं और नजर डालते हैं यहाँ पर क्या संकेत हैं और हमें बता रहे हैं वामाक्षी जी। वामाक्षी बताएं।
जी बिल्कुल, शुरुआत करते हैं हम Bandhan Bank के साथ। कंपनी के पहले तिमाही के नतीजों के बाद हम देख रहे हैं काफ़ी सारे ब्रोकरेजेस आए हैं। लार्जली अगर हम देखें तो CLSA और नोमुरा दोनों ने ही अपनी खरीदारी की राय को बरकरार रखा है, मगर दोनों ही ब्रोकरेजेस ने अपना टारगेट प्राइस घटाया है। CLSA ने 320 से घटाकर 290 किया है और नोमुरा ने 325 से घटाकर 270 प्रति शेयर पर कर दिया है। लार्जली ब्रोकरेजेस का कहना है कि काफ़ी टफ क्वार्टर रहा है, मगर आगे चलते ग्रेजुअल रिकवरी वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं। लार्ज इंक्रीज नज़र आई है M F I N P As में और ये लार्जली रेगुलेटरी क्लासिफिकेशन की वजह से ये हमने बढ़ोतरी देखी है। हालांकि अगर हम देखें तो ग्रोथ आउटलुक में अच्छा पिकअप काफ़ी एसेंशियल है कंपनी के री रेटिंग के लिए। तो ओवरऑल अगर हम Bandhan Bank के नतीजों की बात करें तो ब्रोकरेजेस ने का कहना है कि नतीजे अनुमान से कमज़ोर आए हैं। लार्जली अगर हम देखें इसके अलावा Avenue Supermarts भी नतीजों के चलते फोकस में रहेगा। Jefferies की तरफ से होल्ड की राय आ रही है और मॉर्गन स्टैनली की तरफ से इक्वल वेट की राय आ रही है। Jefferies ने अपना टारगेट प्राइस 3425 से बढ़ाकर 3700 रुपये पर कर दिया है और मॉर्गन स्टैनली की तरफ से टारगेट प्राइस है 3786 का। लार्जली ब्रोकरेजेस का कहना है कि पहले तिमाही में मार्जिन मिस हुआ है कंपनी की तरफ से और ये कंसेक्यूटिव फोर्थ क्वार्टर के लिए हमें नजर आया है। टॉप लाइन ग्रोथ भी मॉडरेट होते हुए नजर आई है। जनरल मर्चेंडाइज और अपैरल मिक्स हालांकि म्यूटेड रहे हैं और प्रेशर जारी रहेगा, मगर स्लाइटली पॉजिटिव कमेंट्री आ रही है जनरल मर्चेंडाइज बिजनेस पर। तो इसी के चलते Avenue Supermarts भी हमारे रेडार पर। और आखिर में हम फोकस करेंगे HDFC Bank पर। Jefferies की तरफ से रिपोर्ट आ रही है। याद रखिएगा कंपनी के आज पहले तिमाही के नतीजे आने वाले हैं और लार्जली Jefferies का कहना है कि ये फास्टेस्ट ग्रोइंग कंपनीज में से एक है, हाईएस्ट आरओई है hundred dollar billion market cap के क्लब में। एसेट ग्रोथ भी लार्जली हाउसिंग और सीआरबी और कंजम्पशन रिटेल से लीड की जाएगी। डिपॉजिट मोबिलाइजेशन इंपॉर्टेंट है और फ्रेंचाइज भी कंपनी डिलीवर कर रही है। ओवरऑल इसी के चलते Jefferies ने खरीदारी की राय के साथ कवरेज को रिज्यूम किया है, यानी कि कवरेज को वापस शुरू किया है और टारगेट प्राइस दिया है 2100 प्रति शेयर का।
Thank you Vamakshi आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। लेकिन चलिए अब आगे बढ़ते हैं और क्विकली इक्विटी मार्केट में ट्रेडिंग के मौके कहाँ दिखाई दे रहे हैं एक एक करके साम, आपके सामने ये रखेंगे। और फाइव पैसा कैपिटल की तरफ से जो कॉल्स हमें मिल रही है उसमें पहला है एस्कॉर्ट्स, खरीदारी करके चलिए 2460 के होंगे लेवल्स और स्टॉप लॉस होगा 2320 का। और नालको में खरीदारी करने की राय होगी, टारगेट होगा 93 का, स्टॉप लॉस 87 का ये सुझा रहे हैं। और एंजल वन की तरफ से जो कॉल्स हमें मिल रही है उसमें पहला है कोफोर्ज, खरीदारी करके चलिए 4910 से 4915 के बीच, टारगेट होगा 5030 का। और टीवीएस मोटर्स में भी खरीदारी करने की राय है और 1384 के लेवल्स यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं, स्टॉप लॉस सुझा रहे हैं 1320 का। तो ये कुछ व्यूज़ हैं यहाँ पर खरीदारी करने के लिहाज से कुछ कॉल्स आपके सामने रखे और ज़्यादातर सभी कॉल्स में हम देख रहे हैं कि आज खरीदारी करने का ही व्यू निकल कर आ रहा है, तो इन कॉल्स पर आप नजर रखिए।